Gauri Sawant एक ऐसा नाम जो पिछले लंबे समय से चर्चा में बना हुआ है, जिसने लंबे समय तक खुद से लड़ाई लड़ी, समाज से लड़ाई लड़ी और क्या खूब काम किया कि आज उनके ऊपर बॉलीवुड में webseries तक बन गई है। हाल ही में Sushmita Sen की webseries Taali रिलीज हुई है। इसमें सुष्मिता ट्रांस वुमेन के रूप में नजर आई हैं। webseries Taali की कहानी किसी और की नहीं बल्कि ट्रांस वुमन Gauri Sawant के संघर्षों की कहानी है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं Nedrick Entertainment. आज के वीडियो में मैं आपको Gauri Sawant से जुड़ी हर एक बात के बारे में बताऊंगी, उनके किरदार के बारे में बताऊंगी जो Sushmita Sen ने निभाया है, उनकी लाइफ से अवगत करवाऊंगी जिन्होंने इतने स्ट्रगल किए, इतनी लाइफ में प्रॉब्लम्स झेली और आज वो जहां हैं वो आप सब जानते हैं। लेकिन अगर इससे पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि Sushmita Sen ने इस किरदार को कितने बखूबी निभाया है। Sushmita Sen ने सोशल मीडिया अकाउंट पर Taali webseries का ट्रेलर शेयर करते हुए लिखा था कि Gauri आ गई है अपने स्वाभिमान, सम्मान और स्वतंत्रता की कहानी लेकर। ताली बजाएंगे नहीं, बजवाएंगे। वहीं इस सीरीज का फर्स्ट लुक शेयर करते हुए Sushmita Sen ने लिखा था, मुझे एक खूबसूरत और संघर्षशील शख्स के जीवन को चित्रित करने का मौका मिला, इससे ज्यादा सौभाग्य की बात और कुछ हो नहीं सकती। अब आते हैं कहानी पर। Gauri Sawant ट्रांसजेंडर हैं। उनका जन्म पुणे में बालक गणेश के रूप में हुआ था। पिता एक पुलिस अधिकारी थे। जब गणेश सात साल के थे तब Gauri की मां का निधन हो गया था। उसके बाद उनकी दादी ने उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया, लेकिन गणेश के शरीर और स्वभाव में अंतर आने लगा था। बूढ़ी दादी को वो ये बात बता नहीं सकती थी और बाप को डर के मारे बताया नहीं। स्कूल में सारे बच्चे गणेश का मजाक उड़ाते और उस पर भद्दे भद्दे कमेंट किया करते। जैसे जैसे उनके शरीर में बदलाव हो रहा था वो लड़कों की ओर आकर्षित होने लगे थे। अब तक उन्हें पता नहीं था कि गे होना आखिर होता क्या है। गणेश गुपचुप अपनी दादी की साड़ियां पहनकर सजती संवरती। स्कूल के बाद कॉलेज के दिनों में गणेश को बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ा। अब गणेश के पास और कोई ऑप्शन नहीं था अपने परिवार को सच बताने के अलावा। उन्होंने अपने अंदर हो रहे बदलावों के बारे में अपनी फैमिली को बताया, लेकिन परिवार ने उनकी सेक्सुअलिटी को स्वीकार नहीं किया। गणेश भी अपने परिवार और पिता को शर्मिंदा होते हुए नहीं देखना चाहते थे, इसीलिए चौदह पंद्रह साल की ही उम्र में उन्होंने घर को छोड़ दिया था। रिपोर्ट्स की माने तो घर छोड़ते ही उनके पिता ने जीते जी उनका अंतिम संस्कार कर दिया था। हमसफर ट्रस्ट की मदद से गणेश ने खुद को बदला और वेजिनोप्लास्टी करवा ली। अब पूरी तरह से गणेश Gauri बन गई। मौजूदा समय में Gauri Sawant एक सोशल वर्कर हैं जो कई सालों से किन्नरों के हितों के लिए काम कर रही हैं। तमाम परेशानियों के बावजूद साल दो हज़ार में Gauri Sawant ने दो अन्य लोगों की मदद से सखी चार चौगी ट्रस्ट की स्थापना की। तब से गौरी सावंत सभी किन्नरों के हितों में काम कर रही हैं। गौरी सावंत ने 2009 में किन्नरों को कानूनी मान्यता दिलाने के लिए कोर्ट में हल्फनामा दायर किया था। नाज फाउंडेशन ने गौरी सावंत की अपील को आगे बढ़ाया। इसे नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी ने जनहित याचिका का रूप दिया था। इसी याचिका पर सुनवाई करने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसजेंडर कानून को मान्यता दी। गौरी सावंत ने कई मासूम बच्चियों को सेक्स वर्कर्स के धंधे में धकेले जाने से बचाया है। इन्हीं में से एक थी गायत्री, जो एक सेक्स वर्कर की बेटी थी। काम के दौरान गौरी सावंत की इस सेक्स वर्कर से मुलाकात हुई थी जो एचआईवी से पीड़ित थी और उसकी मौत हो गई। उसकी मौत के बाद दरिंदे उस सेक्स वर्कर की छोटी बेटी को बेचने की बात करने लगे। तब गौरी सावंत ने उनसे लड़ाई लड़ी और उस बच्ची को गोद लिया। आपको बता दें, गौरी सावंत देश की पहली ट्रांसजेंडर इलेक्शन एम्बेसडर भी हैं। कुछ साल पहले वो विक्स के एक विज्ञापन से चर्चा में आई थी। इसमें वो एक छोटी सी बच्ची के साथ दिखी थी। इस विज्ञापन में दिखाया गया कि किस तरह एक बच्चे के माँ-बाप मर जाते हैं और फिर गौरी सावंत यानी मम्मी उस बच्चे को गोद लेती है। इस विज्ञापन ने गौरी सावंत को चर्चा में ला दिया था। वहीं गौरी सावंत कौन बनेगा करोड़पति के एक एपिसोड में भी नजर आई थी। तब अमिताभ बच्चन ने भी उनकी तारीफ की थी। अब इन्हीं के जीवन पर आधारित web series ताली रिलीज हो चुकी है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और क्या गौरी सावंत की लाइफ से आप भी इंस्पायर हुए या नहीं ये भी बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।